हेलो गाईच आप सभी का दुबारा से एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है दोस्तोर भाई गुरुबैनों आप सभी को पता है कि डेली हरियाना कोसल रोजगा निकम के आपको जानकारी दी जाती है डेली निन्यू भरतियों के अपडेट्स आते रहते हरियाना में उस हर्याना के पेपर की हम जानकारी देने वाले हैं इसाब कर रहा हर्याना के जितने भी आपके एक्जम पैर करेंडिंग allá गुरूपके एक्जम पैंडिंग हैं उस्फसी बाइ गुरुबैंट जितने भी 32,000 पोस्टों के उपर लगना चारे हैं जिसके अंदर हर्याणा के एकजाम की जो डेट सिट है एकजाम का जो सेडूल है वो जारी कर दियागा है हर्याणा का एक एक अपडेट आपको पता चलता है सबसे पहले सबसे फास्ट आपको जानकार करना चारे हैं तो वीडियो के डिसकाप्शन में जाके वहां से अमरा टेली करम गुरूप भी जोइन कर सकते हैं हर एक नोटिफिकेशन सुबह से आम दो पहर किसी भी टाइम कोई बी इनफोर्मेशन आएगी सी जानकारी आपको मिलती रहेगे तो हर याना के जो एकजाम मै 32,000 पोस्टों के सभी ग्रूपों के एक्जाम सडूल जारी हो चुका है किस परकार के एक्जाम होंगे कब से कब तक आपके एक्जाम की सडूल जारी के रगित दिया गया है और अपना टाइम देखते हुए किसी भाई गुर्बैन को कुछ भी इस्सूज होते हैं मुझे कोमेंट करके जुरूर बताइए कि आपने कौन जी भरती का पैंडिंग में रखा है कौन जी भरती का आपकी पैंडिंग में कि जिस परकार ची आपको कुछ जानकारी नहीं मिल पारी है आपने कोई बर्ति का ऐसा है जिसका फोरम अपलाई कर रहा हो आपको कोई उसके आगे अपडेट नहीं मिल पा रहा हो तो मुझे आप कोमेंट करके पूछ भी सकते हैं और इत्पैरा सा कोमेंट जुरू किया करो कुछ टाइप के आपको भरतियों के अपडेट चाहिए और सा मेरे सबी बाइगर बेहनों को बिल्कुल साब साब दिकराओगा इस लेटर में क्या लिखा गया है मोस्ट इमीडियेट ये लेटर लिखा गया है कि इमीडियेट लेटर आया है सेक्रेटरिये.hssc.io ओफिशियल वेबसाइट रेन वाली है अपका पंचकुला से लेटर जारी कर दिया गया है हर जी लेके सब को ये लेटर बेज दिया गया है सबजेक्ट में क्या लिखा गया है कि पोस्त गुरूब डी और गुरूब सी साइकड फेस की एग्जाम है वह इमिडेटली आपकी करवाई जारी हैं जिसके अंदर क्या लिखा गाया है इन दीज रिकार्डिंग इमिडेटली जो आपका रहने वाला हरियाना स्टाप सेलेक्शन जो एक्जाम जो आपके गुरूब डी की परिक्शा और गुरूब सी की सेकंड फेस की अगस्ट सेप्टमबर एक्टूबर के मैंत में आपकी करवाई जाएगे और वो किस फरकार से आपका सेडूल जारी क्या गया है जिसके अंदर आपको मैं बताना चाहूँगा पांच अगस्ट से लेकर 29-10-2023 त पर ही आपकी सीटिंग कावेस्टि के इसाब से ओनले दस दिन के अंदर यह पूरा सेडूल है वो जारी करें इनका लेटर यह हुआ है कि आप कितने एक्जाम सेंटर बना सकते आपने अपने जिले के अंदर कितने बच्चों के आपके पास में कावेस्टि रहेगे उसके इ जिसके अंदर आपके जो डिप्टी कमिनिसर साहब है उनको कंड़ेक्ट किया गया है कि उनको बताएगा है लेटर के तरवारा कि हर सचे जे सेंडे को एक्जाम होना चीए और पूरे अपने जिले के अंदर जितनी जितनी बच्चों की कपेस्टिए है वो लेटर हमें आपका अगस्त के तहांत आपका 29-23 तक अक्टूबर के महने में आपका एक्जाम करवा ले जाएगा जिसके अंदर अगस्त के महने में पूरे अगस्त के महने में एक्जाम चलेंगे और अक्टूबर के महने में आपके रेगुलर एक्जाम चलेंगे जो भी यह डेटे दे र रहने वाला है जिसने भी CET गुरूब D की परिक्षा के लिए आपने अपलाई किया था अभी कुछ टाइम पहले और गुरूब C के लिए आप पास आउट है शाड़े तीन लाग बच्चे जो पास कर रखें उनका एक्जाम करवाय जाएगा और गुरूब D का भी आपका एक इन definitions मिलेगी यहीं चीजह आपको बताके यहएं बारापडीट आती रहती है को हरिक भाँ एक आप देगड कर लेंगे और आपको API आपको मिलेंगे पूछ बहुत बाते हैं लूई बहुत इंत्य मुधाने वाला है, तो इह अपडेट आपको अच्छा लगा, तो एक यदियो को लाइक जरूब करते न, क्योंकि भाई घुर भैनों, आप वीडियो को देखते हैं, लाइक नी करते हैं, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ही वो डेट करता है जितना जादा हो सकता है उतना जादा आप लाइक कीजिए भाई गुर्वेनो मिलता हूं नेक्स डियो में थैंक्यू जैहिन जैबार्थ